हाय Students, आप लोग कैसे हैं? इसके पहले economics का आप लोग का वीडियो जा चुका है, circular flow of income chapter number 16। उसमें किसी भी स्टूडेंट के कोई दिक्कत, दिक्कत हो तो कमेंट में मेंशन कीजिए। एक बार फिर आप लोग से पहले सबसे पहले कुछ बोलना चाहते हैं, आप लोग अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब कीजिएगा तो आपको यह बेनिफिट मिले, मिलेगा कि आने वाला प्रत्येक वीडियो आपके पास जाएगा और नोटिफिकेशन भी आप लोग ऑन कर लेना ताकि आपको पता चले कि हाँ ये न्यू वीडियो आया है। देखिए, एक class 12th के लिए economics लेके आए हैं, आर्ट्स और कॉमर्स दोनों के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि आर्ट्स और कॉमर्स का economics सब्जेक्ट दोनों के लिए सेम है। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आए हैं, objective question concept of national income, ये इससे 2 नंबर का ऑब्जेक्टिव आपका आएगा। ये जो हम जितना ऑब्जेक्टिव इस चैप्टर में बताएंगे, 2 ऑब्जेक्टिव जरूर आपको फाइनल एग्जाम में मैच करेगा, ठीक ना। तो आप लोग अधिक से अधिक वीडियो देखिए और कोई भी डाउट भी हो यदि तो आप लोग कमेंट में मेंशन करना, या इसके अलावा कोई वीडियो चाहिए किसी भी चैप्टर का या थ्योरेटिकल वीडियो तो आप लोग जरूर कमेंट में मेंशन करना। हम पर्टिकुलर चैप्टर का या जो चैप्टर में आपको डाउट होगा वहाँ का वीडियो हम बना के आपको सेंड करेंगे, ठीक ना। चलिए, तो ये चैप्टर आपका है concept of national income, chapter number कितने से? 17। ये एस बी पी डी बुक का चैप्टर नंबर कितने से? 17, ठीक ना। इसके पहले सारा चैप्टर का हमने वीडियो अपलोड कर दिया है। किसी भी स्टूडेंट को यदि वीडियो चैप्टर नंबर 1 से देखना होगा ना तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर देखिएगा, सारा चैप्टर वाइज आपका वीडियो दिख जाएगा वहाँ, ठीक ना। आते हैं सीधे टॉपिक पर, चलते हैं। देखिएगा <clears throat> आप लोग को ऑब्जेक्टिव स्टार्ट करना स्टार्ट कर दिए। आप लोग याद रखना इस चैप्टर से 2 नंबर से लेकर 3 नंबर का ऑब्जेक्टिव आएगा। यदि आप इतना ऑब्जेक्टिव कवर कर लेते हैं इस चैप्टर में तो 2 से 3 नंबर आपके मुट्ठी में हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव के लिए आपको तरसना कभी नहीं पड़ेगा कि क्या करें, 50 नंबर economics में ऑब्जेक्टिव नहीं आया, 100% आपको ऑब्जेक्टिव आएगा, 50 में 50, यदि सारा वीडियो आप सही सही देख लेते हैं तब। आते हैं आप जब क्वेश्चन नंबर 1 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 1, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। The market price of all final goods and service produced in the domestic territory of country in, in a year is known as. एक साल के अंदर हमारे देश के अंदर जितना भी गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस किया गया इसके मार्केट प्राइस को क्या कहा जाता है? GDP MP, GDP FC, NNPFC, none of these. तो इसको क्या कहा जाता है? GDP MP, gross domestic product at market price. Question number 2, which one is true? बताइए इसमें से कौन सा आंसर सही है।
G N P equal to GDP plus depreciation, ये तो होगा ही नहीं। आगे देखिए, आगे आपको बोला है <clears throat> N N P M C equal to G N P plus depreciation, ये होगा नहीं। N N P equal to G N P minus depreciation, ये आपका सही है बाबू। इस ये कौन सा ऑप्शन सही है? सी। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन, G N P M P equal to gross national product at market price equal to क्या होगा? देखिएगा G D P M P minus depreciation नहीं। आगे देखिएगा, हमको ये लाना है, क्या लाना है? ये। आगे देखिएगा, G D P M P plus net factor income from abroad, इसका सही आंसर क्या होगा? ब होगा। आगे एक क्वेश्चन आपका देखिए, अ ब स द, इसका मतलब है ए बी सी डी। अ के मतलब ए और ब के मतलब आपका बी है, स का मतलब सी है और द का मतलब क्या है? डी। आप लोग इसको याद रखना, कभी आप लोग कंफ्यूजन मत होना, ठीक ना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। Net national product at market price N N P M P equal to क्या होगा? देखिए एमपी लिखा G N P M P minus depreciation, G N P M P plus ये तो होगा नहीं, जी एन पी माइनस ए भी नहीं होगा, ए भी नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? ए होगा। चलिए next point question number five, depreciation express, depreciation expenses are included in, देखिए depreciation expenses are included in, depreciation expense देखो जी, जी मतलब होता है ग्रॉस, ग्रॉस में हमेशा डिप्रिसिएशन शामिल होता है। Depreciation expenses are included in किसमें शामिल होता है? इसमें देखिए ये बिहार बोर्ड में कितना पूछ दिया, पंद्रह सोलह अठारह उन्नीस बाईस, देखिए कितना बार आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। N D P F C equal to क्या होगा? देखिएगा N D M P minus indirect tax, G N P minus indirect tax plus subsidy, N D P M P minus subsidy, N D P M P minus नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा? ये होगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में देखिए सब्सिडी रहता तो सब्सिडी भी होता, indirect tax plus subsidy, but subsidy नहीं दिया हुआ है, आपको बोला क्या है? एफसी निकालना है। तो एमपी में से हम बताए ना, ये हमको एफसी निकालना होता है, देखो आप लोग को बताएँ एफसी निकालना होता है सिंपल, एमपी में से, एमपी मतलब मार्केट प्राइस, इसमें से किसको माइनस करते हैं? नेट इनडायरेक्ट टैक्स। तो इसमें नहीं दिया है, इसका ऑप्शन क्या होगा? ये होगा। इसमें क्या नहीं दिया है? सब्सिडी नहीं दिया है। देखिए question number seven, net national, net national income at factor cost is called, net national income at factor cost को क्या कहेंगे? National income, gross investment, domestic income, none of the above. इसका किस नाम से जाना जाता है? हम बताएं ना, नेशनल इनकम को किस तरह से डिनोट किया जाता है? एन एन पी एफ सी। जो यहाँ पर क्लास किए होंगे वो एक एक करके देखे होंगे, पॉइंट वाइज आप लोग को सब लिखवाया गया होगा। National net <clears throat> Net national product at factor cost, इसको शॉर्ट में क्या लिखते हैं? National income. चलिए next point, which one is included in national income. बताइए इसमें से किसको national income में शामिल किया जाएगा? रेंट, वेजेज, इंटरेस्ट सही है, rent, wages, salary, rent, wages, profit, rent, देखो rent, wages, salary, interest, profit, इसका सही आंसर क्या होगा? डी। ये सारे के सारे national income कैलकुलेट करते समय शामिल किया जाता है। चलिए question number 9, what is consumption of fix capital called. देखिए इसमें से कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल किस नाम से जाना, तो डिप्रिसिएशन को बोला जाता है कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल। देखिए एक कॉपी में भी हम क्लियर लिखवाए हैं कि इनकम टैक्स आपको national income निकालते समय कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल का दूसरा नाम क्या है? डिप्रिसिएशन, कैपिटल फॉर्मेशन, डिप्रिसिएशन। देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? बी होगा। यहां तक तो आप लोग को कोई डाउट नहीं है, दिक-, दिक्कत हो तो कमेंट में आप लोग जरूर मेंशन करना। देखिए which of the following is correct, बताइए इसमें से कौन सा सबसे करेक्ट है? Disposable income is equal to personal income minus tax, इसका क्या ऑप्शन सही होगा? अ होगा। चलिए नेक्स्ट 11, if, if for country net factor income from abroad is negative then, देखो net factor income from abroad मतलब net factor income from abroad N F I A, यदि एन एफ आई ए यदि आपका नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा तो याद रखना डोमेस्टिक इनकम हमेशा ज्यादा होगा किससे? National income से। जब N F I A net factor income from abroad यदि माइनस में होता है तो डोमेस्टिक इनकम ग्रेटर देन होगा किससे? National income से। यही पूछा है। Gross domestic income less than gross national product, नहीं, gross domestic product greater than gross national product. आगे देखिएगा, gross domestic product greater than equal to gross national product. आगे देखिए ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यहां पर देखिए gross domestic product equal to gross national product. देखिए ये बहुत आपका सिंपल क्वेश्चन आपका है। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट हमेशा ग्रेटर देन होगा किससे? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से। तो सही आंसर क्या होगा? याद रखना जब net factor income from abroad minus में होगा तो डोमेस्टिक इनकम हमेशा ज्यादा होगा किससे? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, the market value of all final goods and services produce in an economy over a year is called. पूरे साल में जितना भी गुड्स हमने मैन्युफैक्चर किया उसके मार्केट वैल्यू को क्या कहेंगे? Gross national product, national income, gross domestic product. किस नाम से जाना जाएगा? Gross domestic product. चलिए क्वेश्चन नंबर 13, Goods purchase for goods purchase for the following purpose are final goods. Goods purchase for the following purpose are final goods, for satisfaction of wants, for investment in firm, all of the. यहाँ पर क्या होगा? ए एंड बी बोथ। इसका सही आंसर क्या होगा? ए एंड बी, क्योंकि फाइनल गुड्स में दोनों गुड्स शामिल होता है। जब हम लोग गुड्स कोई कंजप्शन के लिए खरीदते हैं अपने यूज के लिए, तो फाइनल गुड्स में शामिल होता है। या दूसरा for investment in the firm, मान लें कि कोई हम गुड्स खरीदे, मशीन खरीदे फैक्ट्री में यूज करने के लिए, तो वो भी फाइनल गुड्स होता है। समझ में आया? मान लें कि हम कोई मशीन खरीदे कपड़ा सिलाई करने के लिए, तो वो मशीन भी जो है ना किसके लिए क्या माना जाता है? फाइनल गुड्स। समझ में आ गया ना? इसमें तो कोई डाउट। मान लें कि हमने एसी खरीदा अपना ऑफिस में यूज करने के, तो एसी जो है फाइनल गुड्स में आता है, तो एसी भी एक इन्वेस्टमेंट होता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? बोथ ए एंड बी। चलिए last question, which of the following affect national income. बताइए इसमें से कौन सा नेशनल इनकम को अफेक्ट करता है? <clears throat> देखिए goods and service tax GST affect तो करता ही है, कॉर्पोरेशन टैक्स ये भी अफेक्ट करता है, सब्सिडी आपका ये भी अफेक्ट करता है। देखिएगा which of the following affect national income, देखिए goods and service tax, corporation tax, subsidy, none of the. देखिए ये आपको क्या बोल दिया, which of the following affect national income. National income को इसमें से कोई भी अफेक्ट नहीं करता है, आप लोग याद रखना। ये अपना जगह पर है, ये अपना जगह पर है, ये अपना जगह पर है, इसमें से कोई भी नेशनल इनकम को अफेक्ट नहीं करता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नॉन ऑफ दीज. तीनों में से कोई भी, क्योंकि देखो national income goods and service पर लगता है, इसका कैलकुलेशन अलग होता है। कॉर्पोरेशन टैक्स ये नेशनल इनकम से इसका कोई लेना देना नहीं है। सब्सिडी तो इसको हम लोग निकाल भी करते हैं, जैसे जैसे एनआईटी निकालना हो, एनआईटी निकालना हो, एनआईटी निकालना हो तो इनडायरेक्ट टैक्स में से सब्सिडी को माइनस। जब ऐसा क्वेश्चन हो ना तो इसका सही आंसर क्या कर देना, डी। देखिए आप लोग का टॉपिक समाप्त हो गया। ये चैप्टर जो आपका सोल सत्रह है, ये आपको क्या हो गया, ये चैप्टर कितने आपका जो था, ये आपका चैप्टर नंबर आपका कितना सत सेवेंटीन था, ये आपको क्या हो गया चैप्टर नंबर सेवेंटीन समाप्त। इसके अलावा कोई दिक्कत हो तो आप लोग जरूर मेंशन करना। थैंक यू सभी को।